मैं mandi संसदीय क्षेत्र की जनता का, प्रबुद्ध जनता का धन्यवाद करना चाहता हूँ, जिन्होंने 45 परसेंट वोट शेयर हमको दिया और करीबन साढ़े चार लाख मत वहाँ से हमको दिए। उसके लिए मैं उनका दिल की गहराइयों से धन्यवाद करता हूँ और जो वहाँ से प्रत्याशी जीते हैं उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं। और मैं यही विश्वास रखता हूँ कि जो बातें कही है वहाँ के डेवलपमेंट के बारे में उसको वो पूरे हों। और मैं आज भी कह सकता हूँ कि I stand with the people of Mandi. जो भी वहाँ की हमने बातें करी है उसको हम सरकार से पूरा करवाएंगे, चाहे वो वहाँ पे हमने स्मार्ट सिटी बनाने की बात रखी है, चाहे हमने टनल्स के इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करी है, और जो भी हमने वहाँ के डेवलपमेंट की बात करी है, क्योंकि मैंने चुनावों में भी ये कहा था कि चाहे जीत हो चाहे हार हो, हम उनके साथ खड़े हैं और हम आगे भी उनके साथ खड़े रहेंगे और अपने डेवलपमेंटल कार्यों को आगे ले जाने का पूरा प्रयास करेंगे।
किस तरह से आकलन किया जाएगा, क्या फैक्टर्स मानते हैं आप you could not make it?
नहीं, निश्चित तौर से देखिए, वहाँ पे प्रधानमंत्री जी का व्यक्तिगत रूप से आना, योगी जी का व्यक्तिगत रूप से आना, गडकरी जी का व्यक्तिगत रूप से आना, ये सब चीज़ों का इम्पैक्ट रहा होगा। निश्चित तौर से उसकी वजह से ये परिणाम रहा है। मगर फिर भी हम इसका आंकलन अभी, क्योंकि मतदान कई केंद्रों पर अभी भी चला हुआ है, सॉरी जो काउंटिंग है वो अभी भी चली हुई है, तो उसको हम आने वाले समय में देखेंगे कि कैसे उसमें कहाँ पे शॉर्टफॉल्स रहे, क्या कमियाँ रही, और उससे एक्सपीरियंस लेते हुए उसको बेटर करेंगे for the times to come.